प्राप्त कर सकते हैं। और इसमें खास बात यह है बच्चों की आजकल हमारा जो जीवन है उस जीवन में मुहावरा काफ़ी लोगों के मुंह से आप लोगों ने सुना होगा। तो इसकी शुरुआत कैसे हुई थी थोड़ा सा हम ये देख लेते हैं। मुहावरा अरबी भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है अभ्यास करना। हिंदी में ऐसे वाक्यांश हैं जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ को व्यक्त करते हैं, उन्हें ही मुहावरा कहा जाता है। मुहावरे का अंग्रेजी अर्थ है आइडोमोट्स होता है। उदाहरण देखते हैं, जैसे कि एक उदाहरण के जरिए आप लोगों को बता रही हूँ। अक्ल पर पत्थर पड़ना। जैसे घर में भी आप लोग देखते होंगे कि कभी-कभी कुछ जल्दी समझ में नहीं आता है तो हमारे जो बड़े बुजुर्ग होते हैं, परिवार में जो बड़े सदस्य होते हैं, तो वो कह देते हैं इसके अक्ल पे तो पत्थर ही पड़ गया है, जैसे इसको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। तो उसी प्रकार अकल पर अक्ल पर पत्थर पड़ना, जिसका शाब्दिक अर्थ है बुद्धि भ्रष्ट होना। अब इसका एक प्रयोग भी यहाँ पे लिख दिया है मैंने। विद्वान और वीर होकर भी रावण की अक्ल पर पत्थर ही पड़ गया था कि उसने राम की पत्नी का अपहरण किया। मुहावरे को वाक्य में प्रयोग करने के सामान्य नियम निम्नलिखित हैं, जो इस प्रकार हैं। सर्वप्रथम मुहावरे का अर्थ होता है जानना। सर्वप्रथम मुहावरे का अर्थ जानना हमें आवश्यक होता है। इसके बाद एक सार्थक वाक्य का हम निर्माण करते हैं। वाक्य हमें इस प्रकार बनाना है जो मुहावरे के अर्थ को व्यक्त करता हो। जैसे यहाँ पर लिखा है अक्ल पर पत्थर पड़ना, बुद्धि भ्रष्ट होना, तो जो मुहावरा दिया है उसका अर्थ हमें वहाँ पे स्पष्ट हो रहा है, इसीलिए यहाँ पर लिखा गया है वाक्य इस प्रकार होना चाहिए जो मुहावरे के अर्थ को व्यक्त करता हो। वाक्य प्रयोग में मुहावरे का अर्थ नहीं लिखा जाता है, बल्कि मुहावरे को ही वाक्य प्रयोग में लिखा जाता है। जैसे एक उदाहरण के द्वारा यहाँ पे थोड़ा स्पष्ट की हूँ मैं। यदि हम नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का वाक्य प्रयोग करेंगे तो सबसे पहले उसके अर्थ पर ध्यान देंगे। अर्थ पर ध्यान देना मतलब ये जो मुहावरा है नौ दो ग्यारह होना, अब इसका अर्थ क्या होगा, हम सबसे पहले इसके बारे में विचार करेंगे। तो नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का क्या अर्थ होता है, भाग जाना।
जैसे हम बोलते हैं ना कि अरे आज हमने होमवर्क नहीं किया है, मिस सामने से आ रही है, चलो हम इस क्लास के ज़रिए उस क्लास में नौ दो ग्यारह हो जाते हैं। या जैसे दो पैसेज है तो मिस सामने से आ रही है तो हम वहाँ से हट जाते हैं, नौ दो ग्यारह हो गए। मतलब यह मैंने एक क्लास का एक उदाहरण लिया है। तो जैसे यहाँ पे लिखा है नौ दो ग्यारह होना, उसका अर्थ होता है भाग जाना। और इस मुहावरे का प्रयोग इस प्रकार हम करेंगे कि भाग जाना जो अर्थ है ना, वो हम उस वाक्य में नहीं लिखेंगे, उस वाक्य में हम इसे लिखेंगे नौ दो ग्यारह होना जो मुहावरा हमें प्रश्न में पूछा गया है। जब हम वाक्य बनाएँगे तो उसका मुहावरा हम यहाँ पर लिख देंगे, भाग जाना हम नहीं लिखेंगे। देखिए नीचे के उदाहरण में आग बबूला होना, जैसे इस चित्र के जरिए देखिए इस व्यक्ति को बहुत गुस्सा आ रहा है, अत्याधिक क्रोध करना, बहुत गुस्सा करना। जैसे कभी-कभी हमें मिस बार-बार बोलती है कि क्यों नहीं पढ़ाई किए, क्यों नहीं अपना गृह कार्य कंप्लीट किए, तो हम बार-बार बोलने पर भी हम अपने ही, हम वैसे ही कार्य करते हैं जो मिस, मतलब हमें जो मिस बोलती है होमवर्क करके लेके आओ और हम पूरा नहीं करते हैं, और मिस दो बार तीन बार आप लोगों को बोलती जा रही है तो नहीं हुआ, तो उस समय मिस को गुस्सा आ गया। तो उसी प्रकार यहाँ पर आग बबूला होना लिखा है, अत्याधिक क्रोध करना। आप अपने घर में भी देख सकते हो कि हमें माता-पिता जो कार्य के लिए कहते हैं हम उसके ठीक विपरीत वाला कार्य करते हैं तो उन्हें भी गुस्सा आ जाता है। जैसे यहाँ पे वाक्य लिखा है कि नौकरानी से टी सेट टूट जाने पर मालकिन एकदम आग बबूला हो गई। अब हमारे प्रश्न में दिया है आग बबूला होना, तो हमने हमने इसका अर्थ यहाँ पे लिख दिया कि अत्याधिक क्रोध करना। अब ये हमें समझ में आ गया इसका अर्थ। अब हमें इसी अर्थ के आधार पर वाक्य बनाना है, लेकिन जब हम वाक्य को बनाते हैं तो उस वाक्य के अंत में हमें यह इस अर्थ का अर्थ को नहीं लिखना है, हमें इस मुहावरे को लिखना है। जैसे कि नौकरानी से टी सेट टूट जाने पर मालकिन एकदम आग बबूला हो गई। अब यहाँ पे एक और उदाहरण आप लोग देख सकते हो, एक और एक ग्यारह होना, जैसे कि एकता में शक्ति होना, ये इसका अर्थ हो गया। अब इसके वाक्य को हम कैसे बनाएँगे, उनको कमजोर मत समझो, आवश्यकता पड़ने पर वे एक और एक ग्यारह हो जाते हैं। जैसे कि हमें कमजोर मत समझो, अगर हम आ, हमारी एकता को समझनी है तो मेरा जो ग्रुप है, मेरा जो समूह है, यदि वो सारे मिलकर सामने आ जाएँगे तो क्या हो जाएगा, एक और एक ग्यारह हो जाएगा। समझ में आया बच्चों?
जैसे और भी उदाहरण पिक्चर के ज़रिए हम चित्र के द्वारा हम समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, घाव पर मरहम लगाना। अब यह व्यक्ति बहुत दुखी है, यह है जो ये दूसरी स्त्री जो है वो इन्हें इनको संतावना दे रही है, तसल्ली दे रही है। घाव पर मरहम लगाने का मतलब है सांत्वना या तसल्ली देना, समझाना उनको। अब इसका वाक्य में प्रयोग कैसे करेंगे? दादी पहले तो मारती है, फिर घाव पर मरहम लगाती है। यहाँ पर आप कोई भी अपने अनुसार साधारण सा वाक्य ले सकते हो। जो वाक्य ऐसा लो जिसमें उस मुहावरे का अर्थ समझ में आए, तो यह एक अंक लेने में हमें बहुत ही आसानी हो जाती है और हम बहुत ही सरल सा सरलता से इसे प्राप्त कर सकते हैं। भैंस के आगे बीन बजाना, ये भी हम आम जीवनचर्या में ये मुहावरों का प्रयोग सुनते ही रहते हैं। जैसे कि मूर्ख व्यक्ति को ज्ञान की बातें समझाना। अब ये यह वाक्य जब बनाओगे आप तो इसमें ये जो मुहावरा दिया हुआ है, ये वाक्य में हमने यहाँ पे ले लिया। गवार ग्वार से गवार से नीति की बातें करना भैंस के आगे बीन बजाना है। तो इसका यहाँ पे हमने अर्थ लिख दिया और इस मुहावरे को हमने वाक्य जो हमने प्रयोग किया है उसी में इस मुहावरे को भी अंत में आपको लिखना है। इस इस लाइन को आपको लिखना नहीं है। फिर से यहाँ पे तीन चित्र के माध्यम से देखो दिखाया है, नौ दो ग्यारह होना। जैसे हमने शुरू में ही इस उदाहरण के द्वारा मैं आप लोगों को बताई थी कि भाग जाना, चुपचाप वहाँ से निकल जाना। तो इसका हम वाक्य में प्रयोग कैसे करेंगे? पुलिस के पहुँचने से पहले चोर नौ दो ग्यारह हो गए। ऐसा नहीं, नौ दो ग्यारह होना का अर्थ हम जानते हैं भाग जाना। अब भाग जाना हमें पता है तो वाक्य का प्रयोग हम कैसे करेंगे? पुलिस के पहुँचने से या पुलिस के आने से पहले ही चोर क्या हो गए, वहाँ से नौ दो ग्यारह हो गए। भाग गए ये नहीं लिखना है, क्या लिखना है? नौ दो ग्यारह हो गए। इसी तरह ठीक देखिए दूसरे चित्र में नाक काटना। अब नाक काटना का अर्थ क्या है? बेइज्जती होना। अब इसका हम वाक्य प्रयोग कैसे करेंगे देखिए, समय पर पूरे पैसे का प्रबंध न होने पर तो मेरी नाक ही कट जाएगी। अब यहाँ पे प्रबंध न होने पर तो मेरी बेइज्जती हो जाएगी, ऐसा नहीं लिखना है। क्या लिखना है हमें? मेरी नाक ही कट जाएगी। समय पर पूरे पैसे का प्रबंध न होने पर तो मेरी नाक ही कट जाएगी। तो यहाँ पे मैंने क्या ले लिया, ये जो मुहावरा हमको पूछा गया था हमने वाक्य में उसी का यहाँ पर प्रयोग किया है। बहुत सारे ऐसे ही उदाहरण हैं बच्चों आपके सामने जिसका हमें मुहावरों को ही लेकर वाक्य प्रयोग करना है, लेकिन सर्वप्रथम हमें उसका अर्थ जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि जब हम उसका अर्थ जान जाएँगे तब हम वाक्य एक साधारण सा बना सकते हैं।
हवा से बातें करना, बहुत तेज भागना। जैसे कि राणा प्रताप का घोड़ा चेतक हवा से बातें करता था, जैसे एकदम एकदम तीव्र गति में जाना, जिस तरह से हवा सर से आगे बढ़ जाती है उस उस गति में जाना, तो उसको क्या कहते हैं, बहुत तेज भागना। तो इसका अर्थ हमें समझ में आ गया। तो हमने एक साधारण सा वाक्य भी लिख दिया कि राणा प्रताप का घोड़ा चेतक हवा से बातें करता था। तो इस तरह से हमारे ये वाक्य मुहावरों के जरिए हमारे ये वाक्य अर्थ और वाक्य हमारे पूरे हो जाते हैं। इसी तरह से मैंने देखिए एक दो तीन स्लाइड मुहावरा चित्र के जरिए ही मैंने आप लोगों को बताया है। आसमान सिर पर उठाना, ये क्या हो गया, बहुत जिद करना। जैसे घर में भी हम बोलते हैं ना, बहुत आ, आसमान सिर पे उठा लिया है, किसी भी चीज को पाने के लिए हम बहुत जिद करते हैं, तो उसे क्या हो जाता है, बहुत जिद करना। आसमान आ, ये देखिए, हम्म बहुत जिद करना, हंगामा करना। वाक्य प्रयोग क्या है, वीडियो गेम न मिलने पर राजू ने आसमान सिर पर उठा लिया। अब वो बहुत जिद कर रहा है, जैसे किसी चीज को पाने के लिए हम घर में भी और नहीं मुझे चाहिए चाहिए, तो क्या हो जाता है, हम पूरे घर में हंगामा खड़ा कर देते हैं। तो इसके लिए हमें वाक्य में कैसा प्रयोग करना है, वीडियो गेम, आप ये मैंने वाक्य बनाया है, आप अपने तरीके से भी कोई भी साधारण सा वाक्य बना सकते हो। वीडियो गेम न मिलने पर राजू ने आसमान सिर पर उठा लिया। अब यहाँ पे देखिए, ऊँट के मुंह में जीरा। अब यह इतना बड़ा ऊँट है और एक छोट और वहां पे जीरा, ये एक मुहावरा है। अब इसका आ, क्या अर्थ हो जाएगा, आवश्यकता से बहुत कम मिलना या अपर्याप्त वस्तु। अब इसका वाक्य प्रयोग कैसे हम करेंगे, राम की कद काठी को देखकर लगता है कि यह खाना तो उसके लिए ऊंट के मुंह में जीरा ही है। जैसे आप लोगों को बहुत भूख लगी है और आपकी इच्छा हो रही होगी कि हम कम से कम आज तीन चार, जहाँ हम दो चपाती खाते हैं वहाँ आज हम तीन चार खा लें, लेकिन आप लोगों को दो जो डेली का रोज दो खाते हो उसमें भी आपको कम मिला है, तो वो क्या हो गई, वो आपकी भूख के लिए पर्याप्त नहीं है, वह अपर्याप्त हो गई है। तो इस तरह इसीलिए ऐसे उदा मुहावरा दिया है कि ऊंट के मुंह में जीरा। अब जैसे इस चित्र में भी देख सकते हो, आस्तीन का सांप अर्थात विश्वासघाती होना। अब इसका वाक्य प्रयोग कैसे हमने किया है, कल तक जिन्हें मैं अपना खास समझता रहा वही आस्तीन के सांप निकले। कमर कसना, तैयार होना। प्रधानमंत्री ने भारतीय सैनिकों से अपनी सीमाओं पर कमर कसकर रहने का आह्वान किया, क्योंकि कभी भी युद्ध छिड़ जाएगा तो हमें अपनी पूरी तैयारी से रहना है, तभी तो हम उसका सामना कर सकते हैं।
हाथ पांव फूलना, भयभीत हो जाना। डाकुओं की ललकार से गांव वालों के हाथ पांव फूल गए। अचानक से सांप देख लिया हमने, या गांव में, जैसे यहाँ पे मैंने वाक्य में प्रयोग किया है कि गांव में अचानक से डकैती होने आ गई या कोई चोर हमारे सामने बंदूक लिए खड़ा हो गया, तो हम क्या होते हैं, डर जाते हैं। इसीलिए इसका अर्थ क्या हो जाएगा, भयभीत हो जाना। वाक्य प्रयोग हम कैसे करेंगे, अब यहाँ पे तो मैंने इस तरह से लिखा है, आप इसे अपने शब्दों द्वारा अपने तरीकों से भी लिख सकते हो। डाकुओं की ललकार से गांव वालों के हाथ पांव फूल गए। यहाँ पे देखिए बहुत सारे मैंने उदाहरण लिखे हुए हैं जो हमारे टेक्स्ट बुक में, हमारे 21 में, हमारे प्रश्न पत्रिका में ये सारे हमें मुहावरे भी देखने को मिलेंगे और इसके अर्थ और वाक्य भी आप लोगों को मिल जाएंगे। लेकिन यदि आप लोग अपने से वाक्य बना, अर्थ को समझते हुए अपने से वाक्य बनाने की कोशिश करोगे तो उसकी क्या हो जाएगी, आप लोगों की प्रैक्टिस भी होगी और आदत भी हो जाएगी, मुहावरा भी अच्छे से आ, समझ में आ जाएगा और उसका अर्थ हमें किस प्रकार से लिखना है वो भी समझ में आ जाएगा। मैं देखिए आपको पढ़ के सुना देती हूँ। अंगूठा दिखाना मतलब होता है साफ मना करना। मैंने मुकेश से मदद मांगी तो उसने अंगूठा दिखा दिया। अब है यहाँ पे आंखें खुलना। आंखें खुलना मतलब होश में आना। अब मैं तुम्हारी बातों में नहीं आऊंगा, अब तो मेरी आंखें खुल गई हैं। उंगली उठाना, किसी पर दोष लगाना। लोग महात्मा गांधी जैसे महापुरुष पर भी उंगली उठाने लगे हैं। देखिए कितना साधारण सा वाक्य बनाया है, ऐसा नहीं कि पूरा एक पैराग्राफ लिख दो, एक दो एक दो सेंटेंस तक आप लोगों का वाक्य का प्रयोग हो, मतलब मुहावरे का वाक्य में प्रयोग हो जाना चाहिए। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, अपनी प्रशंसा स्वयं करना। अंकिता को कभी किसी की प्रशंसा करते नहीं देखा, वह सदा अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनती रहती है। भीगी बिल्ली होना अर्थात बिल्कुल डर जाना, वह अपने पापा के सामने भीगी बिल्ली हो जाता है। टस से मस न होना, जरा भी न बदलना। लड़के वाले अपनी अपनी दहेज की मांग से टस मस न हुए। एक सिंपल साधारण सा वाक्य। कान पर जू तक न रेंगना। आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे व्यक्ति ऐसे होते हैं जिन्हें हम कितना भी समझाएं, कितना भी कहें, लेकिन वो उन्हें कुछ फर्क नहीं पड़ता है। तो उस इसीलिए यहाँ पे मुहावरा कहा गया है कान पर जू तक न रेंगना, कुछ भी प्रभाव न होना, कुछ भी असर न दिखना, मतलब कुछ भी उनके अंदर सुधार या बदलाव न दिखना। लाख समझाने पर भी रवि के कान पर जू तक नहीं रेंगी। मुंह पर कालिख पोतना अर्थ होता है कलंक लगाना। उदाहरण देखते हैं, बेटा तुम्हारे कुकर्मों ने मेरे मुंह पर कालिख पोत दी है, मतलब उसके अच्छे व्यवहार न होने की वजह से पिता के मुंह पर क्या हो गई, कालिख पोत गई।
जान पर खेलना अर्थात प्राण की परवाह न करना। उदाहरण, भगत सिंह देशभक्ति के लिए अपनी जान पर खेल गए। पीठ दिखाना, मैदान छोड़कर भाग जाना। सच्चे योद्धा युद्ध में कभी भी पीठ नहीं दिखाते थे या नहीं दिखाते। दम टूटना अर्थात मर जाना। उदाहरण, शेर ने एक ही गोली में दम तोड़ दिया। दांत पीसना अर्थात बहुत ज्यादा गुस्सा करना। उदाहरण, भला मुझ पर दांत क्यों पीसते हो, शीशा तो शंकर ने तोड़ा है। है ना, हम मतलब कोई और व्यक्ति काम गलती किया है और हम किसी दूसरे व्यक्ति को डांट रहे हैं, मतलब वो हो गया दांत पीसना अर्थात बहुत ज्यादा गुस्सा करना। अब ये हमने मुहावरा अच्छे से देख लिया है। मुहावरा कई तरह से आप लोगों को परीक्षा में पूछे जाएंगे। बस आप लोगों को यह ध्यान में रखना है कि मुहावरे का अर्थ यदि आपको समझ में आ जाता है तो बड़ी ही आसानी से आप उसका वाक्यों में प्रयोग कर सकते हो। वाक्य में जब भी आप लोग मुहावरा का वाक्य में प्रयोग करते हो तो उसका अर्थ नहीं लिखना है, उस उसके अर्थ को समझते हुए जो आखिरी में शब्द लिखोगे वो मुहावरों का ही प्रयोग करना है वहाँ पर। तो इस तरह से हम एक अंक को पूरा पा सकते हैं। अब हम दूसरा व्याकरण लेते हैं, छंद, जिसमें छंद की परिभाषा और प्रकार और इसके कुछ उदाहरण हम यहाँ पर देखेंगे। छंद शब्द चद धातु से बना है, जिसका अर्थ है आह्लादित करना यानी खुश करना। यह आह्लाद वर्ण या मात्रा की नियमित संख्या के विन्यास से उत्पन्न होता है। इस प्रकार छंद की परिभाषा होगी, वर्णों या मात्राओं के नियमित संख्या के विन्यास से यदि आह्लाद पैदा हो तो उसे छंद कहते हैं। इसका एक छोटा सा इसी को और साधारण में किया गया है, अथवा इस तरह से भी समझ सकते हो। छंद जिस रचना में मात्राओं और वर्णों की विशेष व्यवस्था तथा संगीता संगीतात्मक लय और गति की योजना रहती है, उसे हम क्या कहते हैं? छंद कहते हैं। अब देखिए बच्चों, इसमें यहाँ पे मैंने नंबर के ज़रिए सब छंद के बारे में लिखा है, जिसे समझने में बहुत ही आप लोगों को आसानी हो जाएगी। पहले नंबर पे देखिए मैंने लिखा है, चरण छंद कुछ पंक्तियों का समूह होता है और प्रत्येक पंक्ति में समान वर्ण या मात्राएं होती हैं। इन्हीं पंक्तियों को चरण या पाद कहते हैं। प्रथम व तृतीय चरण को विषम तथा दूसरे और चौथे चरण को सम कहते हैं। फिर से बोलती हूँ, प्रथम व तृतीय चरण को विषम तथा दूसरे और चौथे चरण को सम कहते हैं।
वर्ण ध्वनि की मूल इकाई को वर्ण कहते हैं। वर्णों के सुव्यवस्थित समूह या समुदाय को वर्णमाला कहते हैं। छंद शास्त्र में वर्ण दो प्रकार के होते हैं, लघु और गुरु। जो हमारे, हमें यह दो अंक का पूछा जाता है छंद, और उसमें हमें सबसे ज्यादा जो ध्यान देना होता है वह विषम और सम पर, और जो छंद शास्त्र में वर्ण के दो प्रकार होते हैं, लघु और गुरु। अब देखिए, मात्रा वर्गों के उच्चारण में जो समय लगता है उसे मात्रा कहते हैं। लघु वर्णों की मात्रा एक और गुरु वर्णों की मात्राएं दो होती है। जैसे कि अ, ये क्या हो गया, लघु, एक ही वर्ण हुआ, और आ यह दो हो गया, तो इसे क्या कहते हैं हम, दो मात्राएं लगती है वहां पे, जो वर्णों की मात्राएं दो होती हैं। एक को हम लघु को हम आई भी बोल सकते हैं, या इसे आप ह्रस्व भी बोल सकते हो और लघु भी बोल सकते हो। तथा गुरु को इसे हम यस भी बोल सकते हैं, दीर्घ भी बोल सकते हैं और गुरु भी बोल सकते हैं। इसके माध्यम से हम इसको छंद में व्यक्त करते हैं। जैसे राम, राम में रा, यह इसमें दो मात्रा लगी हुई है और म में एक मात्रा है, अर्थात राम। अब मैंने यहाँ पे क्या बताया आपको, ये दो, ये जो दो है वो कहाँ पे आ जाएगा, रा में आ जाएगा, और म में क्या लगेगा, एक मात्रा लगेगी लघु, तो वो यहाँ पे आ गया। तो दोनों मिलके two plus one equal three, तो मतलब यहाँ राम में कितनी मात्राएं लगी हैं, तीन मात्राएं लगी हैं। समझ में आया? यति का अर्थ होता है विराम चिन्ह। जैसे हम कोई सेंटेंस या कोई वाक्य पढ़ते हैं तो थोड़ा वहां पे रुकते हैं। क्यों रुकते हैं? क्योंकि वहां पर विराम चिन्ह का प्रयोग किया गया रहता है। तो यति का अर्थ क्या है, विराम। प्रत्येक चरण के अंत में विराम होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, यति कहते हैं। गति, गति का अर्थ होता है लय। जैसे कि किसी आप किताब में जब पुस्तक में जब पाठ पढ़ते हो तो उसमें देखो कहीं पे कॉमा लगा रहता है, कहीं पे कुछ हम अपने शब्दों को जैसे कहीं पे जोर से बोलना रहता है तो उस वाक्य को हम उस लय गति में लेके चलते, तुम कहाँ जा रहे हो, तो ये क्या, आप यहाँ आइए। तो इन शब्दों में क्या हो गया, थोड़ा सा हमारा एक गति ऊपर की तरफ जाता है, जो हम आ, मतलब वाक्य को परिस्थिति को देखते हुए हम उस शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं। तो गति का वही अर्थ होता है लय। छंदों को जैसे गीत में आपने संगीत में कुछ संगीत ऐसे होते हैं जो एकदम लय ताल में जोर से बजते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जैसे हम बोलते हैं ना ये स्लोली सॉन्ग है, जिसमें एक पानी के बहाव की तरह ठहरा हुआ एक गीत होता है, उस तरह से।
तो गति का अर्थ हो जाता है लय। छंदों को पढ़ते समय मात्राओं के लघु अथवा दीर्घ होने के कारण जो विशेष स्वर लहरी उत्पन्न होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे उस गति को ही हम लय कहते हैं या गति कहते हैं। जैसे उतार चढ़ाव, हमारे शब्दों में जो उतार चढ़ाव होता है उसे ही गति या लय कहते हैं। फिर देखिए तुक। तुक छंद के प्रत्येक चरण के अंत में स्वर व्यंजन की समानता को तुक कहते हैं। जैसे राइमिंग वर्ड्स आप लोग इंग्लिश में भी पढ़ते हो और हमारे देखिए कविताओं में भी हमको ये देखने के लिए मिलते हैं। जैसे अंतिम जो कविता की पहली लाइन की जो अंतिम वर्ड होते हैं और सेकंड लाइन की कविता की जो अंतिम शब्द होते हैं, तो वो दोनों में समानता होती है, उसे हम क्या कहते हैं, तुक कहते हैं। जिस छंद में तुक नहीं मिलता है तो उसे क्या कहते हैं, अतुकांत, और जिसमें तुक मिलता है उसे क्या कहते हैं, तुकांत छंद कहते हैं। गण, गण यह तीन वर्गों के समूह को गण कहते हैं। गणों की संख्या आठ है। यगण, मगण, तगड़, रगड़, जगड़, भगड़, नगड़ और सगड़। अब ये तो कैसे, अब इस ये तो थोड़ा हम पढ़ते पढ़ते हंसने भी लगते हैं कि हमें हंसी भी आ जाती है, तो इसको हम किस तरह से पढ़ सकते हैं। इन गणों के नाम रूप यमात, राज, भान, सलग सूत्र द्वारा से, सूत्र के द्वारा सरलता से यह ज्ञात हो जाते हैं। जैसे यहाँ पे देखो दिया है, गण लिखा है, इसके सूत्र हैं, चिन्ह है और उदाहरण। अब जैसे यगण है, यमाता, मातारा, तारज, राजभा, जभान, भान, नसल, सलगा। अब ये इसकी जो पहली जो शब्द है ना वो देखो, य म ता है ना, फिर रा ज भा न स। अब इस ये बताने का अर्थ क्या है कि इसी के आधार पे हम ये चिन्ह को ध्यान में रख सकते हैं। समझ में आया? जैसे यहाँ पे यह है तो यहाँ पर पहला चिन्ह क्या है, लघु, जिसको आप एक भी बोल सकते हो, ह्रस्व भी बोल सकते हो, लेकिन अधिकतर परीक्षा की दृष्टि से हम इसे लघु ही कहते हैं। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे जैसे लिखा है उदाहरण में बहाना, तो बहाना में अब ब लिखा हुआ है तो ब पे हम क्या अंक देंगे, एक। वो एक अंक क्या है, लघु। और हा लिखा है तो यहाँ पे देखो यस भी मैंने पहले बताया था आपको, इसको हम दीर्घ भी कह सकते हैं और दो भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पे आपने दो लिख दिया। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे ना लिखा है तो ना पे भी क्या आ गया अंक, दो अंक आ गया। तो एक और ये दो और ये दो, यानी चार और धन पांच, दो धन दो धन एक। तो कैसे हो हमने इसको जाना कि इसमें कितने मात्राएं लगी हुई हैं, पांच। समझ में आया? तो इसी तरह ये भी बहुत सारे दिए हुए हैं, जैसे आजादी, तो यहाँ पे भी हम दो यस यस यानी दीर्घ प्लस दीर्घ प्लस दीर्घ, ठीक है, तो ये क्या हो गया, यहाँ पर हमारा कितना अंक हो गया, दो धन दो धन दो, छह हो गया। तो इसमें आजादी में कितनी मात्राएं लगी हैं, कुल छह मात्राएं लगी हुई हैं। तो इसी तरह यहाँ पर ये उदाहरण के माध्यम से ये जो उदाहरण दिए हुए हैं हमें दीर्घ लघु के माध्यम से यहाँ पे हमें मात्राएं लगानी है और उसी मात्राओं पे हमें एक अंक प्राप्त हो जाते हैं। अब कुल इसमें परीक्षा में दो अंक के छंद पूछे जाते हैं, तो उसमें आप लोगों को प्रश्न किसी भी प्रकार से पूछ सकते हैं या उदाहरण दिया गया रहेगा और पूछेंगे कि यह दोहा कौन सा है या इसमें आ, कितने आ, प्रथम तृतीय में कितनी मात्राएं होती हैं, इसमें तुकबंदी कहाँ लगी होती है, इस तरह से हमें वो प्रश्न पूछा जाता है। तो हमें अपनी तैयारी इसी सब के माध्यम से करके रखनी होती है। अब जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है छंद के प्रकार, वैसे तो छंद के प्रकार चार होते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने तीन ही लिखा है। तीन में से हमें केवल एक ही छंद पढ़नी है जो है मात्रिक। परीक्षा की दृष्टि से हमें मात्रिक छंद ही पढ़नी है। जैसे यहाँ पे देखिए तीन में से मैंने दो को ही लिया है। छंद में एक मात्रिक छंद है, एक वर्णिक छंद है, तो हमें मात्रिक छंद पर ही ध्यान देना है। इस मात्रिक छंद में भी सम छंद होते हैं और विषम छंद होते हैं। जैसे हमने पहले ही पढ़ा था कि पहले और तृतीय में विषम छंद होते हैं, द्वितीय और चतुर्थ यानी दूसरे चरण और चौथे चरण में आ, सम छंद होते हैं। अब ये मात्रिक छंद क्या है ये देखते हैं। यहाँ पर यह छंद मात्रा की गणना पर आधारित रहता है, इसीलिए इसका नाम ही मात्रिक छंद है। जिन छंदों में मात्राओं की समानता के नियम का पालन किया जाता है किंतु वर्णों की समानता पर ध्यान नहीं दिया जाता है, उन्हें मात्रिक छंद कहा जाता है। क्योंकि इसमें हमें ये जो हम मात्रा लगाते हैं ना, हमारा मेन फोकस इसी पे रहता है, इसीलिए इसका नाम ही मात्रिक छंद दे दिया गया है। मात्रिक छंदों का अब हम विवेचन देखते हैं। देखिए सम छंद में कैसे होते हैं, अर्ध सम में कैसा होगा, विषम छंद में कैसा होगा, ये यहाँ पे मैंने बताया है। जो सम छंद होते हैं ना बच्चों, उसके चार चरण होते हैं और चारों जो उसमें मात्राएं या वर्ण जो होते हैं ना वो समान ही होते हैं। जैसे चौपाई का यहाँ पे मैंने चार चरण न लेके समझाने हेतु केवल दो ही चरण बताई हूँ। जैसे कि एक उदाहरण है, रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। अब देखिए इसके जो मात्राएं जो इसमें हैं वो मात्राएं सम संख्या में है। क्यों सम संख्या में? क्योंकि इस चौपाई में चार चरण होते हैं और ये जो सोलह मात्राएं हैं ना वो चारों चरण में आपको प्राप्त होगी। आगे उदाहरण में हम देखेंगे, उदाहरण में ये यहाँ पे सम छंद के चार चरण होते हैं, चारों की मात्राएँ वर्ण समान ही होते हैं। इनकी मात्राएँ जो होती हैं, सोलह प्रथम चरण में भी होगा, सोलह द्वितीय चरण में भी होगा, सोलह मात्राएँ तृतीय चरण में भी रहेगी, सोलह मात्राएँ चतुर्थ चरण में भी होंगी, तो उनको हम सम छंद कहते हैं। और अर्ध सम छंद कौन सा होता है? जिसमें पहले और तीसरे तथा दूसरे और चौथे चरणों की मात्राओं या वर्णों में परस्पर समानता होती है। जैसे कि देखिए यहाँ पे पहला जो चरण है उसमें भी तेरह मात्राएँ हैं और तीसरा जो चरण है उसमें भी तेरह मात्राएँ पाई जाती हैं और दूसरे चरण में ग्यारह मात्राएँ हैं और चौथे चरण में भी ग्यारह मात्राएँ हैं। तो ये क्या है? अर्ध सम, मतलब ये मिलता। अब यहाँ पे कैसा था कि चारों में सम था, चारों में सोलह मात्राएँ हमें हमें मिल रही हैं, लेकिन यहाँ पे हमें आधे आधी मात्राएँ मिल रही हैं। मतलब पहले में तेरह है तो तीसरे में तेरह है और दूसरे में ग्यारह है तो चौथे में ग्यारह है, मतलब ये सम नहीं है, ये क्या हो गया? अर्ध सम छंद हो गया। ठीक है। और विषम छंद में क्या होता है, इसमें चार से अधिक छह चरण होते हैं और वो एक दूसरे से बिल्कुल भी समान नहीं होते हैं। जैसे इसमें पहला और तीसरा तेरह तेरह मिल रही हैं, लेकिन इसमें वो भी नहीं होता है। तो ये कौन सा, ये हो गया विषम छंद। देखिए चौपाई के माध्यम से जो मैंने सम चरण आप लोगों को बताई थी कि इसमें चारों में सोलह मात्राएँ होती हैं, तो देखिए चौपाई में इसके लक्षण, यह एक सममात्रिक छंद है। अब परीक्षा की दृष्टि से अगर आप लोगों को चौपाई समझो आ गया है और वहां पे ऐसे ये उदाहरण भी दिए हुए हैं और आप लोगों को पूछा गया है कि चौपाई लिखा हुआ है या लिख दिया जाएगा कि यह डैश छंद है, तो आप वहां पे चौपाई लिखो, या पूछा जाएगा यह एक डैश छंद है तो वहां पे सममात्रिक छंद है। इस तरह से हमें लिखने होते हैं। उदाहरण चार दिए हुए हैं और इसके डैश चरण होते हैं, तो आप लोग वहां पे चार लिखोगे, क्योंकि ये चारों में सबसे पहले हमें क्या करना होता है, मात्राओं की गिनती करनी पड़ती है। यदि हमारी मात्राओं की गिनती हमें समान रूप से प्राप्त होती है तो हम समझ जाते हैं कि यह कौन सा छंद है, चौपाई। आप लोगों को परीक्षा में दोहा, चौपाई और सोरठा इन तीन में से ही कोई एक छंद पूछा जाएगा, इसीलिए बच्चों इन तीनों ही छंद को एकदम अच्छी तरह से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये तीन में से कोई भी एक छंद आपको हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। अगर इन तीनों छंद पर आपका पूरा वर्चस्व स्थापित हो जाता है तो दो अंक लेने से आपको कोई भी रोक नहीं सकता है।
तो चौपाई के लक्षण क्या है? यह एक सममात्रिक छंद है, इसके चार चरण होते हैं। प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएँ होती हैं। चरण के अंत में तुकबंदी होती है। अब जैसे तुकबंदी का बता रही, जैसे सागर उजागर, तो ये क्या हो गया? गर गर, तो ये दोनों तुकबंदी हो गई। धामा नामा, तो ये क्या है? अंतिम शब्द यहाँ पे भी माँ है, यहाँ पे भी माँ है, तो धामा नामा एक जैसे लय बन जा रहा है ना, जैसे सीता गीता, राम श्याम, ऐसे हम बोलते, तो उस वो क्या हो गई? तुकबंदी हो गई। तो चरण के अंत में तुकबंदी होती है। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर, रामदूत अतुलित बलधामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। अब ये हमें चौपाइयाँ आप रामायण के भी पुस्तक में से काफी आपको मिल जाएँगी। तो इस तरह से आप उदाहरणों को देख सकते हो और अपने कक्षाध्यापिका को भी पूछ सकते हो। उदाहरणों को लिखकर उन पर मात्राएँ लगाकर अपने क्लास टीचर को भी दिखाइए कि हमने जो मात्राएँ लगाई हैं वो सही है कि नहीं है, कहाँ हमसे त्रुटि हो रही है। तो प्रत्यक्ष रूप से आमने सामने आपको वो अच्छी तरह से समझाया जा सकता है। आप उस अपनी मात्राओं को उनको बता सकते हो, यदि कहीं वहाँ पे त्रुटि होगी तो तुरंत उसका निवारण हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए जय लिखा हुआ है, तो अभी हमने आगे के वीडियो में आगे ही हमने अभी पढ़ा कि जय है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? लघु, यानी इसमें कोई मात्रा नहीं है, यह एक ही शब्द लिखी हुई है, तो ये वर्ण है, तो यहाँ पे जय है तो एक और ये दो हो गया। हनुमान लिखा हुआ है तो भी यहाँ पे एक शब्द का प्रयोग हो जाएगा। तो इसी तरह से आप लोगों को यहाँ पे मात्राओं को लगाते हुए यहाँ पे आपको मात्राएँ लिखनी है। और ये भी ध्यान में रखिए कि परीक्षा में जो उदाहरण दिया गया है तो उसे पेंसिल से आप मात्राएँ अपने समझने के लिए लिखिए, पेन से लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पे वो ये लगाना आपको जरूरी नहीं है, लेकिन हमें कैसे पता चलेगा, इसलिए आप पेंसिल के जरिए ये मात्राओं को लगाकर इस चौपाई को या ये कौन सी छंद है इसको आप पहचान सकते हैं और उसमें उत्तर आप सही तरीके से लगा सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे देखिए यह मात्राएँ लगाकर बताई गई है और इसके चार चरण हैं। चारों चरण में देखिए सोलह सोलह मात्राएँ समान रूप से हैं। अब ये मात्राएँ गिनती करने का एक तरीका भी मैंने छोटा सा यहाँ पे बताया है। बिना मात्रा वाले अक्षर जैसे कि ये अथवा छोटी मात्रा वाले अक्षर को एक मात्रा मानेंगे तथा बड़ी मात्रा वाले अक्षर में दो मात्रा लगाएँगे। समझ में आया? अब ये छोटी मात्राएँ क्या हो गई, आप देख सकते हो उदाहरण के जरिए और यहाँ इसके जरिए आप देख सकते हो कि मात्राओं का प्रयोग कैसे किया गया है। एक मात्रा को हम लघु या आई भी बोल सकते हो से, तथा दो मात्राओं को यस या दीर्घ से भी हम दर्शाते हैं।
उसी तरह हम दोहा को भी देखते हैं। दोहा में चार चरण होते हैं। एक हम्म दोहा के चार चरण होते हैं। एक, दो, तीन, चार। अब यह क्या है? अर्ध सममात्रिक छंद है। अब आपको ऐसे भी लिख सक, लिखा जा, परीक्षा में पूछ सकते हैं, दोहा में डैश चरण होते हैं, तो आपको पता है कि दोहा में चार चरण होते हैं, तो आपने चार लिख दिया, एक अंक प्राप्त हो गया। या तो ऐसे भी पूछ सकते हैं, दोहा डैश मात्रिक छंद है, तो आपको पता है कि अर्ध सममात्रिक छंद है क्योंकि इसमें तेरह ग्यारह तेरह ग्यारह ऐसे आपको प्राप्त हो रहे हैं, तो फिर आप उस, उसको भी लिख के एक अंक प्राप्त कर सकते हैं। अब जैसे तेरह ग्यारह मिलाकर हमारे ये टोटल कितने हो जाते हैं, चौबीस मात्राएं हो जाती हैं। इसके विषम चरण यानी प्रथम व तृतीय में तेरह तेरह तथा सम चरण में द्वितीय व चतुर्थ में तेरह ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। चरण के अंत में यति होती है। जैसे यहाँ पे स्पष्टीकरण करके बताया गया है, मेरी भव बाधा हरो, मेरी भव, मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोय। यहाँ पर पहले और तीसरे में तेरह तेरह तथा दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं लगाई गई हैं, तो इससे यह हमें स्पष्ट हो जाता है कि यह कौन सा छंद है, दोहा छंद है, क्योंकि इसमें चार चरण है, पहले और तीसरे में तेरह तेरह मात्राएं हैं और दूसरे और चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं हैं। ठीक दोहा का उल्टा सोरठा होता है। सोरठा में यह एक अर्ध सममात्रिक छंद है, इसके चार चरण होते हैं।
जा दो अभी।
पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, दूसरे और चतुर्थ चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं और चरण के अंत में तुकबंदी होती है।
हाँ? कितना? पैंतीस।
जैसे कि उदाहरण में देखिए, सुनि केवट के बयन प्रेम लपेटे अटपटे बिहसे करुणा अयन चितई जानकी लखन तन। दोहा हमने अच्छी तरह से कर लिया है तो सोरठा में हमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि दोहा का ठीक उल्टा सोरठा होता है। यदि इसके अगर समझो उदाहरण भी हमको पूछ लिया जाता है तो आप दोहा के ही उदाहरण को सोरठा के लिए ऊपर नीचे उसकी लाइनों को क्रमबद्ध से अलग कर सकते हो।
उसको लेके जाता हूँ अंदर। ये चालीस रुपये पाव।
समझ में आया बच्चों? तो यह तीन दोहा, चौपाई, सोरठा। चौपाई में चार चरण होते हैं, इसमें सोलह की मात्राएं होती हैं, यह समचरण होते हैं। ये इतना तुम्हें याद रखना है। और दोहा में भी, दोहा का यदि आप अच्छे से पढ़ लेते हो तो ठीक इसका उल्टा हमें सोरठा में लिखना होता है। बस आप लोग यह मात्राओं की प्रैक्टिस करना और इसकी प्रैक्टिस करने के बाद अपने कक्षाध्यापिका को इसे जरूर दिखाना, जिससे आपको इस मात्राओं को लगाने में, जैसे मैंने पहले आगे के स्लाइड पे ही मैंने बताया है कि किस तरह से मात्रा आपको लगानी है, तो किताब जब देखोगे आपके पाठ्य पुस्तक में भी दोहा, चौपाई और कारण दिए हैं, तो वो मात्रा वहां पे भी लगा सकते हो और अपनी कक्षाध्यापिका को दिखा सकते हो और आसानी से यह दो मार्क्स ले सकते हो। एक नंबर आपको चौदह में से एक नंबर आपको मुहावरे में प्राप्त हो जाएंगे और बच्चे जो दो मार्क्स तो वो आपको छंद के जरिए मिल जाएंगे। बस हमारी प्रैक्टिस क्या रखनी है कि इसके लक्षण को आप ध्यान में रखिए और मात्रा कैसे लगानी है वो ध्यान में रखिए और मात्राओं को लगाने की प्रैक्टिस करते रहिए। पेपर में ध्यान रखिए कि पेन से आपको मात्रा नहीं लगानी है, आप अपने समझने हेतु वहां पर पेंसिल का प्रयोग कर सकते हैं और बाद में उसे मिटा दीजिए या आ, हाँ बाद में उसे मिटा दीजिए, ठीक है। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि यह आपका छंद दोहा है कि चौपाई है कि सोरठा है, तो आपको इससे पता चल जाएगा, ठीक है बच्चों। तो मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को मुहावरा और छंद अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा।
बच्चों आपको किसी को कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं, नहीं तो फिर ये मीटिंग जो है वो क्लोज कर दी जाएगी। किसी को कुछ क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। किसी को कुछ पूछना है बच्चों तो आप आपके प्रश्न पूछ सकते हो। मैडम शायद कोई कुछ नहीं पूछना चाह रहा है,
ओके सर, तो
तो आप मीटिंग लीव कीजिए।
Okay sir, okay
Thank you.
okay बच्चों, बाय बाय।
हेलो।
हाँ सर।
सर स्क्रीन शेयरिंग कर रहा हूँ, देखो होता है क्या?
हाँ एक मिनट एक मिनट, मेरे को स्क्रीन पहले ऑफ करूँगा तभी आपका शेयर होगा।